नमस्कार दोस्तों आप सबका हार्दिक स्वागत है तल्ला दलाल के किचिन में मैं साक्षी और आज मैं बनाने वाली हूँ स्पिनिच गार्लिक चीज तवा सैंविच सैंविच हम सबका मन पसंद दीना नाशता है तो आज हम बनाने वाले एक बहुत ही चीजी सैंविच जिसमें हम बहुत सारा मियोनीज डालेंगे, चीज डालेंगे और हम उसको पालक के साथ थोड़ा ट्विस्ट भी देंगे ये बच्चों को खास करके बहुत पसंद आएगा तो चलिए हम इसकी शुरुबात करते हैं तो हम सबसे पहले एक नॉनस्टिक पैन में बटर डालेंगे बटर में हम थोड़ा लहसुन डालेंगे इदना बारीक कटा हुआ और इसको एक से दो मिनिट तक मध्यम आज पे भूनेंगे जब तक वो थोड़ा गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए इसको ज्यादा ब्राउन होने नहीं देना है अब यह हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है अब हम ग्यास बन करके इसे साइड पे निकाल देंगे सांविच बनाने के लिए हम सबसे पहले दो ब्रेट स्लाइस लेंगे और उसमें से एक ब्रेट स्लाइस पर हम चीज डालेंगे मैंने यहाँ पर प्रोसेश चीज यूज किया है आप कोई भी चीज यूज कर सकते हैं अब हम इसमें पालक डालेंगे यह पालक मैंने पहले से उबाल के रखा था और इसका पूरा पानी निकाल देना है वरना सांविच क्रिस्पी नहीं बनेगा और उसको फिर मैंने काट दिया है अब इस पालक को इसके उपर हम स्प्रेड कर देंगे इसमें हम अब लहसुन डालेंगे जो हमने पहले भून लिया था यह से एक बहुत अच्छा फ्लेवर देगा और स्वाद अनुसार नमक इसके उपर थोड़ी पिसी हुई काली मिर्च इसके उपर हम वापस थोड़ा सा चीज डालेंगे अब इसको दूसरी ब्रेट स्लाइज इसके उपर रखेंगे अब हम इसके उपर थोड़ा मयोनीज अपलाई करेंगे अब चलिए इसे हम तवर पे सेखते हैं अब हम सैंविच सेखना शुरू करते हैं जिस साइड पर हमने मेवनीज लगाया था वो साइड हम तवे के उपर डालेंगे उसे हम थोड़ी देर तक सेखेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए ध्यान रखेगा कि मेवनीज नीचे से जले ना इसलिए आप उसे जल्दी सेखिएगा अब हम उपर की तरफ भी मेवनीज लगा देंगे हम सैंविच को बटर से नहीं और मेवनीज से सेख रहे हैं ये इसे बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा और ये आपके बच्चों को डेफिनिटली पसंद आएगा अब ये सिख चुका है अब हम इसे उल्टा करेंगे अब हम दूसरे साइड को भी अच्छे से से सेख लेंगे अब ये दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो चुका है अब हम इसे तवे से निकाल देंगे अब हम इस सांविच को दो हिस्सों में काट देंगे और इसी तरह हम एक और सांविच बना देंगे तो हमारा स्पिनिच गार्लिक चीज तवा सांविच रेडी है आप अपने घर पर बनाईए बड़े बच्छों सबको बहुत ही पसंद आएगा और इस सांविच का आनन्द उठाईए तिल दें, गुद्बाई फ्रम साक्षी